Corona महामारी में लगातार अजमेर शहर से व्यापारियों के माध्यम से कालाबाजारी करने की सूचना लगातार ग्राहक कर रहे थे और इसकी शिकायत रसद विभाग को भी कर रहे थे। MTTV India को भी कालाबाजारी की बहुत सारी सूचनाएं मिल रही थी और लगातार खबरें दिखाने के बाद आज पड़ाव बाजार के अंदर से जिस जिन व्यापारियों की
Delhi World Public School, India's number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन कॉम्बिनेशन।
Admissions open from pre-nursery to 9.
कालाबाजारी को लेकर सूचनाएं आ रही थी वहां पर रसद विभाग की टीम पहुंची है और रसद विभाग की टीम ने वहां पर समझाइश की कोशिश की है। एक तरीके से कड़ी चेतावनी भी दी है। उससे पहले हमने देखा था कि गुरुवार को भी रसद विभाग की टीम चंदवरदाई इलाके में गई थी, वहां पर भी एक, एक दुकानदार को चेतावनी दी थी और आज पड़ाव इलाके से जब कल से ही लगातार शिकायतें आ रही थी तो उन शिकायतों पर कार्रवाई करते हुए रसद विभाग की टीम पड़ाव में पहुंचकर सतगुरु ट्रेडर्स, रमेश ट्रेडर्स, इन दो दुकानों से पूछताछ हुई और पूछताछ के साथ इन व्यापारियों को पाबंद किया गया है। स्पष्ट तौर पर रसद विभाग की टीम ने स्पष्ट कर दिया है कि किसी प्रकार की कालाबाजारी और मुनाफाखोरी अब नहीं चलेगी और अगर शहर से कहीं से भी अगर इस प्रकार की खबरें या सूचनाएं किसी के पास होती हैं तो रसद विभाग की टीम को इस बारे में जानकारी दे, जिससे रसद विभाग की टीम मौके पर पहुंचकर वहां पर निर्धारित मूल्यों की जो रेट लिस्ट है उसको वहां पर तय कर सके। इसके साथ ही रसद विभाग की टीम ने स्पष्ट आदेश भी दे रखे हैं, दिशा निर्देश भी जारी कर रखे हैं कलेक्टर अजमेर ने कि हर व्यापारी को अपने दुकान के बाहर निर्धारित मूल्यों की जो कीमत है, जो एक तय रेट लिस्ट है, उसको अपनी दुकान के ऊपर चस-, च-, लगाना है, जिससे कि किसी भी प्रकार की कालाबाजारी या मुनाफाखोरी नहीं हो सके। आज जब पड़ाव के अंदर रसद विभाग की टीम पहुंची है तो यहाँ पर दोनों दुकानों के बाहर और कुछ और जो दुकानें थी वहाँ पर आ, निर्धारित मूल्यों की रेट लिस्ट लगाई गई है, जिसके अंदर चावल तीस रुपये से, तीस रुपये किलो से ऊपर का कोई भी नहीं बेच सकता है, आटा 30 रुपये किलो के ऊपर कोई नहीं बेच सकता है, दाल की कीमत भी यहाँ पर निर्धारित कर दी गई है कि 65 रुपये किलो से ऊपर कोई भी इन सामग्रियों को बेच नहीं सकता है। कोई भी अगर इस तरीके से कालाबाजारी या फिर मुनाफाखोरी करता पाया जाता है तो उसकी दुकान को सीज करने की कार्रवाई भी रसद विभाग कर सकता है। अभी तक पड़ाव के अंदर किसी प्रकार से किसी दुकान को सीज नहीं किया गया है, लेकिन इतना ज़रूर है कि सख्त और कड़े शब्दों के अंदर चेतावनी रसद विभाग की टीम ने दे दी है। वहीं दूसरी ओर कोरोना लॉकडाउन का जो असर है वो गली मोहल्लों की जो किराना की दुकानें हैं वहां पर नजर आने लगा है। मंडियों में धीरे-धीरे सामान खत्म होने लगा है। सप्लाई चेन टूटने से आपूर्ति जो है वो बेहद प्रभावित हो गई है। आटा, तेल मिलों और फैक्ट्रियों से उत्पाद लोगों तक जो दुकान है गली मोहल्लों की वहां तक पहुंच नहीं पा रहा है। हालांकि सरकार और प्रशासन खाद्य उत्पादों की सप्लाई को लेकर बहुत आश्वस्त कर चुकी है, आम लोगों को भी कर रही है, जनता को आश्वस्त कर रही है कि उनकी ओर से चेन सप्लाई नहीं टूटेगी। सरकार का स्पष्ट कहना है कि सप्लाई चेन किसी भी कीमत पर प्रभावित नहीं होगी। किराना की दुकानों पर सामान, आटा, बिस्किट, मैगी, चिप्स, नमकीन, इनके जो पैकेट हैं उन इन उत्पादों की किल्लत किसी भी कीमत पे आने नहीं दी जाएगी। वहीं मंडियों, आटा मिल और तेल मिलों और फैक्ट्रियों से मांग के बावजूद उत्पाद की जो सप्लाई है वो प्रॉपर नहीं हो रही है और सप्लाई नहीं होने से आटा, बिस्किट, मैगी, चिप्स, नमकीन इन पैकेट की जो डिमांड है उसमें उत्पाद के अंदर किल्लत देखी जा रही है। दुकानदारों से जब MTTV India ने बात की है तो उनका कहना है कि जिला प्रशासन और सरकार का किराना शॉप्स पर सप्लाई व्यवस्था और बेहतर करनी होगी ताकि जो ज़रूरी सामानों आ, सामान है उनकी आपूर्ति के अंदर किसी प्रकार से कोई कमी ना आए।
यहाँ पड़ाव में उपभोक्ताओं की शिकायत मिली थी कि कुछ दुकानदार होलसेलर जो है, जैसे इनका भी सदगुरु का नाम था, रमेश ट्रेडर्स का नाम था कि कुछ आटे के भाव ज़्यादा ले रहे हैं। जैसे अभी भी ये बता रहे हैं साढ़े तीन सौ, चार सौ के आसपास तक कनाडा आटा बेच रहे थे। तो कल भी आए थे, कल दुकान बंद थी, लेकिन अभी आके इनको पाबंद किया गया है और अगला अगली बार शिकायत पाएगी तो सीज भी किया जाएगा, सील भी की जाएगी दुकान।
कोई सूची जारी करी है आपने रेट लिस्ट की?
हाँ, रेट लिस्ट की सूची गवर्नमेंट ने जारी करी है ना, जिसमें आटा 30 रुपये किलो से ज़्यादा नहीं बेच सकते। आटा 30 है, चावल 30 रुपये किलो है, दाल 65 रुपये किलो है, इस प्रकार से।
सर लगातार आप देखा जा रहा है कि ये वायरस का खौफ बढ़ रहा है और आपने वार्डों में तो लिस्टें जारी करी, जो ग्रामीण क्षेत्र है उसमें क्या वहाँ पे ग्रामीणों को किस तरह की परेशानी
नहीं, ग्राम लिस्टें पूरे ज़िले के लिए एक ही है। ग्रामीण क्षेत्र के अंदर एसडीएम को करना पावर दे रखी है और एसडीएम के निर्देशन के अंदर वहाँ पे पूरा किया जा रहा है।
फूड भी नहीं पहुँच पा रहा है।
नहीं, फूड की सप्लाई पूरी हो रही है ना, जहाँ जहाँ से अगर आ रही है तो वहाँ सप्लाई की जा रही है।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।